कोई नहीं मेरे मन का महरम, कोई नहीं पाखी रिष्टे मोग आँ अचाना राकी रिष्टे को तोटे सब जाना हूँ मैं ना तो भाई भावी अखा तोटे कोई देख सकता और नहीं तुम्हारे दोस्ती को खोना चाहता हूँ लेकिन यह बात भी स्ताच है के मैं मरीयम की जगह किसी आपड़े नही सकता अब बते है तौस अरे तुम्हारे बारे में मुझे नी पता हुआ तो पिर किसे बता होगा तुम्हारे लिए आया हूँ मेरे मतलब है तुम्हारी और मरीम की खबर लेने आओ ना बरसों का साथ है इतना पुराना नाता है ऐसे तो नहीं छूटेगा ना ज़िया हुआ हुआ हाँ इतने अरसे में उसकी जिन्दगी विख सुपश कोई है एक जवन बेटी की माँ है तुम कैसे सोच शकते हो कि वे अपने पेटी के बारे में ना सोचे। अर अपने बारे में शोचे तुम्हार साथ जिन्दगी मैं सम Central के लिए मैं तुम्हें लेने आया हूँ अभी ऐसे दुनिया में बेहिस लोगों के कमी नहीं है एक भाई ने मेरी बेहन को दुप दिया और माशाला दूसरा मेरी ही जखमों में नमक चुड़कने आ गया कमाल है भई, कमाल है जानता हूँ और बहुत शर्मिंदा भी हूँ आप शर्मिंदा है आपके शर्मिंदा होने से क्या होता है मेरी बेहन का तुटावा दिल जोड़ जाएगा घजाला ने अपनी खुष्यों को रद करके हमारा घर बचाया प्लीज आपी जो हो गया उसे मदोहा है मेरी किसमत में यही लिखाता हूँ मेरी बदनसीबी को अपने रिष्टे के दर्मयान में लाके उसे बरबाद मत करें तुम वाकी बहुत आला जर्फ की मालिकों गजाला मैं शायद तुम्हारा यह इसान पुरी जिंदेगी उतार ना पाउँ लेकिन हाँ यह मैं यकीन से कह सकता हूँ के तुम बदनसीब नहीं हो बलके वो बेवकूफ पागल वकास बदनसीब है जो तुम जैसी अच्छी लड़की को छोड़के पता नहीं किसके साथ रिष्टा जोड़ बैट है नहीं वाकार भाई मैंने अपनी बहन पर कोई इसान है किया सिर्फ वो ही किया जो एक बहन दूसरी बहन के लिए करती है और मैं अपनी बहन के लिए कुछ भी नहीं कर भाई कुछ भी नहीं ऐसा तो ना कहो रूबी तु तु जानती हो घजाला भी मेरी बहनों जैसी और उसकी ये कुर्बानी में कभी जायगा नी होने दूँगा बलकि मैं तुम दोनों से वादा करता हूँ कि आने वाली जिन्दगी में जो मुम्किन होगा मैं करूँगा अब क्या कर लेंगे आप जिस वक्त आपको बड़े पंद का मुजारा दिखाना चाहिए ता वक्त आप खामोश थे खड़े हो के तमाशा देख रहे थे आप क्या कर लेंगे आप जाहिए प्लीज मुझे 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 मजीद शिर्मिंदा मत करो रूबी मैं जो भी हूँ जैसा भी हूँ लेकिन एहसान फरामोश नहीं हूँ तुम जानती हूँ जब भी वक्त आएगा मैं उसका एहसान उतार दूँगा अब चले अब ही नहीं शाम में जाएंगे आप खसाला की हालत तो देखे कितनी दुखी है वो मुझे उसके साथ कुछ टाइम स्पेंड करना है ठीक है जैसे जैसे तुम्हें बेतर लिए मैं इंतिजार करूँगा तुमारा पाहिए ठीक है असलाम लेकूम वालेकुम असलाम वालेकुम असलाम अँटी मैं फर्मान की शॉपिंग के लिए जा रही थी उसके सारे कपड़ इतने छोटे हो गया है मझे बिल्कुल ऐसास मिवा अच्छा तरी जाओ और सुनो जब जा ही रही हो शॉपिंग को तो अपनी शॉपिंग की जरूर करें नई आउटी मेरे बस बहुत कपड़े हैं इसी बात कर रही है अच्छा क्या मैं कुछ दिन से देख रही है तो अपने बिल्कुल ध्यान ने दे रही है नई आउटी ऐसी कोई बात में इसी बात है जब मैं कहरी है थो जी क्या बात है हो रही है शॉपिंग को जा रही है मैंने का जाओ अच्छे बलके हाँ ऐसा करो शॉपिंग के साथ चले जाओ सफीर अब आप में आपस ते ले जाना पहले से शॉपिंग ले जाओ नई आंटी सकी जरूरत नहीं है मैं खुदी चली जाओँगी मैं कही हूँ ना जाू तुम गाड़ी स्टाठ करो आरमी nou मैं तो रॉड़ी हो दुम आञाओ नई सफीर इसकी कोई ज्डऱ्थ मैं खुदी चली जाओँगी Jisya जो गाड़ी स्टाट करो, आड़ी जी जो चली जाओ चले ठीक आंटी शापिन जरू करना थी ओ किया लाफिस अरे रूबी बेटा तू अच्छा किया आ गई इसे क्या हुआ है खेरत हैं यह भी आप मुझसे पूछ रही है आपको जड़ा सा भी अंदाजा है रूबी के दिल पर क्या गुजर रही है अरे यह तो रूबी थी जो आ गई वरना मैं देखता इस घर के अंदर कोई कदम कैसे रखता यह क्या कह रहे हो तू बटा सही कह रहा हूँ अमी रूबी की बेहन का रिश्टा तूटा है और उसी शर्मिंदगी और जिल्लत के साथ उन दोनों बेहनों ने कितना तावन किया हमारे सा बतले में हमने क्या किया वही रोज रोज के ताने, गिले, शिक्वे पर आप लोगों को लग रहा होगा वापस आगए क्या सब कुछ ठीक ठाक हो जाएगा नहीं लेकिन जो उसके दिल पर गुजर रही है न अमी वो सिर्फ मैं जानता हूँ मैं समझती हूँ, मैं भी एक औरत हूँ रहने दे अमी आप अमी अप परिशान मैं तो हूँ, सब ठीक हो जाएगा नहीं बेटा, अब हालात और भी खराब होगे पहले बहु नरास थी और अब बेटा खफा हो गया मिना दिल बहुत परिशान है अमी बस वक्ती गुसा है, ठीक हो जाएगा अब टेंशन ना ले अल्ला करें सब सही हो जाए पताने मेरी घर को किसकी नजर लग गई है किसे शर्ण का सबसे लुजाएदिए रुजायद चन्टाइए अवाटी अवकास बेडाए खातका था ही जाएब, एक एक रिए इसलाने कम, एत्क एक ईšनुड़आ एक और भी बाल्या है वाल एक उल्सक्ता वालने कम, अवालत टार्ञा है अगर पुरा ना मानों तो मैं डॉप करते हूं अब क्यों बार बास इचे आ जाते हैं ठीक है मैं जानता हूं तो मुझसे फास्ता रखना चाहते हूं लेकिन कभी कभी मसाफ़त तेह करने के लिए अज नभी वी सफरसाथ काट ले हमारी तो फिर भी एक गुजरे से शना साही है शना साही थी अब ने वो बग गुजर चुका है आप पीस चले जाएं हेलो खुश्काबरी है तुमारे लिए बाभी गर्णाज चुकी है अरे वाब बहुत बहुत मुबारक हो अबस अब ऐसा ही हमारे हवाले से बिसनना चाहता है कैसा मतलब तुमारी तरफ से मुबारक बाद हाँ सुन लोगे बहुत जल सुन लोगे इसलिए तुम्हे तुम्हें फोन किया बाभी गर आचुकी है तब तुम्हारे गर कब आए अगर इतनी जल्दी सथियां गुजर गए तुम्हारे इंदे जार मोदम कहती हो जल्दी जहां इतनी सथियां गुजर गई है वहां कुछ घड़ियां और सही अच्छा मैं फॉन रख रहे हूं बाद में बात करते हूं हां बाई क्या बात है उस्ताथ आज तो बड़ा मूँ सूजा हुआ है करें से मारवार खाकर आ रहे हो क्या तुमीज से वुलाम मार खाने के लिए नहीं पैदा हुआ हां अलबता चूंती के पर निकलते वे देख रहो हूं है हुकुम्तो कर उस्ताथ पर कुतर दूँ क्या ना इस मामले को मैं खुद देख लूँगा यही तो सारा मसला है सब कुछ आप खुद ही देख लेते हैं और हम आपका मूँ देखते रह जाते हैं तुम नहीं समझोगे बिटवा हर जगह, हर महले के कुछ तकाजे होते हैं यह अपना महला है अपना घर है यहां असपास के लोग जानने वाले हैं अब वो दूसरे महले में जहां बएशरीफ लोग रहते हैं यह जो शरीफ लोग होते हैं बड़े खतरनाक होते हैं, इंसे इक्तियाद करनी पड़ती हैं कसम से आपकी इसी इतियाद की वज़ा से आज तक मेरे हाथ बंदे हुए हैं और आप अब भी हरी जंडी दिखा रहे हैं यहरी जंडी तुझे आगे बंड़ने के लिए दिखा रहा हूँ मैं, खुश हो जाओ जी ले अपनी सिंदगी, जो करना है कर ले मतलब ये, अव्वा को छो, मर्यम को पकड़ बीच रास्ते पर रो, तंग कर उसे जो करना है उसके साथ कर ले, अपनी रोकूंगा तुझे बाद सच कह रहे है वाप, यही तो क्वालिटी है गुलामगी जूप नहीं बोलता हूँ वर्यम को हासल करने के लिए जो तेरा दिल चाहे कर ले मेरी तरह से तुझे खुली छुटी ये हुईना बाद तुम का वाइन अभी अभी, क्या वाप कुछ परिशान लग रहे हैं नहीं नहीं, सब ठीक है क्या वाप ही सब ठीक है, कुछ छुपातो नहीं रहीं से मर्यम ने क्यों कुछ छुपाऊंगी तुमसे हाँ ये भी है, आज तक हमने सब अच्छी बुरी सब बाते शेयर किया मैं आपसे कुछ कहना चाह रही था, कहो वो वकास का फॉन आया था, कह रहा था कि अपनी अम्मी और भावी को लेकर आना चाहते है आपसे बलवाने के लिए, जानती थी मैं, तुम जरूर कुछ छुपा रही हो मुझसे, वो मैंने, बहाने बनाने की जूरत नहीं है, उसे को ले आए, अगर अपने तुमारे खुशीन के वास्ते में आई, तुम्हें अपने आपको माफ नहीं करूंगे, लेकिन क्यों अम्मी है, मुझे नहीं सुन्नी कोई भी बात तो हारी है, फिर भी सुनतों लें, अम्मी, आपकास, वो, मुझे ना आप तुनों से कुछ बात करनी है, अम्मी देखे, जो हुआ उसे भूल जाएंगे न, मैं भी भूल चुकी हूं, आप भी बूल जाएंगे, पुरानी बातों को याद करने से पाइधा तो कुछ भी नहीं है, वकास, तुम मुझे से अब तक नाराज हूं, मैं इसी कुछ बात नहीं है, अच्छा अब तो फिर, मर्यम से कब मिलवा रहे हूं है, अरे, जवाब दो में तुम से कुछ पोच रही हूं, आप बेरा, जव तो पर ठीक है, संदे को मुलकात करते हैं, मर्यम से, अमी क्या कहती हैं, मैं बकार को बता क्या आती हूं, करने क्या हो गया, वो बहुत खुबसूरत है, अंटी, जब पहली बार उसे देखा था, तब ही सफीर की पसंद की दाद देनी पड़ गई थी, तब ही समझ गई थी, सफीर उसकी महबत में क्यों मुबतला है, अंटी, वो अभी भी बहुत खुबसूरत और बहुत ग्रेसफुल है, और अब बहुत फर्क है, अब उसके साथ उसकी एक जवान बेटी भी है, बात महबत की आंटी, और जहां महबत हो, वहां ये सब बाते माइने नहीं रखती है, मरीम, वरिम क्यो Giannaar कर रही हो मुझे? और कर भी ही अ सकती हुद्टी, हमी तुम्हारे और मेरे रिश्टे के लिए इंकार कर चुकी है, क्या? յो किसी भी हाल में मेरे शादी तुम्से नहीं होने देंगी, क्यों? क्योंकि उनका मानना है कि मेरी शादी सिर्फ और सिर्फ अर्सलाम से होनी चाहिए यही बहतर है हम लोगों के आपसी रिष्टे और मजबूत होगी है और तुमारी मुमानी को मजीद मौका मिल जए तुम पर महर्बानिय करने का है न? मेरी मान को जरब भी अकल है जान भूज कर तुमें एक बार फिर एक कुवे में धा केल रही है कुछ तो होश करो यार जो भी है वकास वो मेरी अम्मी है और तुम? तुमारी कोई पसंदीत की नापसंदी कुछ भी कुछ भी नहीं है हां मेरी पसंद मेरी सोच की कोई वैल्यो नहीं मेरी मा का फैसला ही मेरे लिए आखरी फैसला है और मेरी अम्मी का फैसला है के मेरी शादी सिर्फर सिफ तुम से होगा मैंने होने दूँगा तुमारी नहीं होने दूँगा बद्दू अम्मी मान गई है जो पो सुखुछ रखा हूं। मैं बहुत कुछ खुछ हूं। अला की खुषियां सलामत रखे। अगर... क्या? जो भाभी का नहीं आरा? उनका लवया इसकादर अच्छा कैसे हो गया? उनको शायद समझ आ गई है कि मैं और लगजाला किसमत पही नहीं था फिर भी इतने हर्से से उनका हाल रहा है उसे देखते वे मुझे इतना क्यों सोचते हूं तुम तुम तयारियां करो हमें जल्द ही मरीम के घर जाना प्यारियां तो यह हो जाएगी आप बस थोड़ी सी खर्ची दे तो मैं दूँ हाँ आप अच्छा तुम सूच रही होगी कि मैं याँ पर क्यों आई हूं जी वो मैं याँ पर सफीर के बारे में बात करने आई हूं सफीर के बारे मैं हाँ सफीर जिसको इतने साल से तुम जानती हो इतने सालों में तुम तो जिन्दगी में आगे भड़ गई लेकिन वो वहीं का वहीं घड़ा है अगर सफीर ने आपको भेजा है उससे कहे मुझसे कोई उमीद ना रखे उसके अपनी जिन्दगी जैसे मरजी गुजारे अच्छा जिसने सारी जिन्दगी इसी इंतजार में गुजार दी कि एक ना एक दिन तुम उसके जिन्दगी में वापस जरूर आओगी मैं उसको जाकर कहे दू कि कोई उमीद ना रखे मैं तो यहाँ पर रिक्वेस्ट करने आई थी कि प्लीज उसकी सजा खतम कर दो और उसका हाथ थाम ना मुम्किन मैं जिन्दगी के जिस हिस्से में हूँ ऐसी बात अब सोच भी कैसे सकती है क्यों ना मुम्किन है सिंदगी के किसी भी हिस्से में दो इनसान एक दूसरे का हाथ थाम सकते हैं इसमें क्या बुराई है मेरी एक जवान बीटी है मुझे उसके बारे में सोचना है मेरे पस अपने लिए तो कुछ भी नहीं और सफीर सफीर के लिए भी तुम्हारे पस कुछ नहीं है उसकी महबबत उसका इंतजार तुम्हारे लिए कोई माइने नहीं रखता चिसा प्लीज मेरी बेटी आने वाली है मैं इस मौजू पे और बात नहीं करना चाहरी कभी-कभी तो मज़े अफसोस होता है सफीर पे उसकी बदकिस्मत महबबत पर या तो उसकी महबबत बेवफा है या वो खुद ना समझ मर्यम तो कल चली जाएगी फिर तुम क्या करोगी कैसे अकेले जिन्दगी गुजारोगी बहुत से लोग जिन्दगी अकेले गुजारते हैं हाँ क्योंकि उनके पास कोई रास्ता नहीं होता लेकिन तुम्हारे पास है जिन्दगी तुम्हारे आगे आगे घड़ी है और तुम युग मोड कर जा रही हूँ मैं अपना फैसला कर चुकी हूँ अब इस पे मजीद बात करके अपना वक जाय मत करें ठीक है मैं तो यहां पर महबद का एसास करने वाली दोस की हैसियत से आई थी अगर तुम्हे थोड़ा टाइम मिले तो इस बारे में जरूर सोचना शायद तुम्हारे दिल में अभी भी सफीर के लिए थोड़ी सी जगह हो हुआ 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 है तो आज हमारी शादी को छे महीने हो चुके होते हैं अगर खामा खाम देर कर दीना देखो अगर अगर इसी तरह चलता रहाना तो किसी दिन शोर मचाकर सब को इकष्था करके तुम्हारी ऐसी मार लगवाऊंगी कि तुम्हारी जिंदगी आद रखोंगी हम जो रास्ता पकड़ने है वो हम छोड़ा नहीं करते अरे बुला लो जिसको बुलाना है देख लेता हूँ सुनिए यह मुझे तंग कर रहा है हसलो उस्ताद हसलो हसली तोर क्या करूँ एक बात मेरी जाद रख ले बेटा वो चुडिया तेरे काबू पे नहीं आने वाली बूल जा उसे अब मैं उसे नहीं बूल सकता है क्यों अच्छी मुबत होगे उसके साथ बोट यही समझ लो अगर अब कुछ ऐसा करूँगा उसके साथ कि जिन्दगी भर वो मुझे नहीं बूलेगी यह हुई ना बात तो फिर अब वही कर जो सैफी हमें कह रही है सैफी क्या कह रही है मर्यम सारी उमर कमारी बठी रहा शादी नहीं होनी चाहिए उसकी चाहे उसे शादी के अफर करने वाला उसका आशिक वकास हो या कोई और ठीक है वैसे भी मुझे उससे शादी नहीं करनी है मगर उसे बदनामी का जेवर गिफ्ट जरूर करना है बिल्कुल यही होना चाहिए ऐसी लड़कें जो सैफ इतने तीक ही चाटे यह इस सब कुछ कितना अच्छा लग रहा है ना इस सब कुछ प्रेले भी हो सकता दो अगर तो मेरी बाफ नहीं वकास प्लीज पुरानी बाते मध्दोहराय करूं तो फिर क्या आने वाले कल्की बाते है हाँ मैं सोचना का कि एक बार आंटी से मिलूँ इससे पहले कि मेरे घरवाज उमले उसे तुम वागई में मिलना चाहते है हाँ कुछ शिकायते कहना चाहता हूँ कुछ बश्वर लेना चाहते तो ठीक है, मेरे साथ चलो चलो कुछ बार कुछ बार कुछ कुछ बार कुछ शुजा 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 कहां खो गई उप मामी तुमे उपर बढा आए ओ अच्छा, मैं आती हूँ भी सब ठीक तो एना शुजा शुजा का सफीर मैं कल हवा से मिली थी क्या मैं देखना चाहती थी जो आग आपके दिल में 20 साल से जल रही है क्या हवा भी उसकी तपश अपने दिल में महसूस करती है फिर वो दूसरों के लिए अपने आपको कुर्बान कर रही है हाँ वो हमेशा से दूसरों के लिए जीती आई है लेकिन खुश नसीब है वो जिसे आपके जासा चहने वाला मिला अगर कोई और होता तो वो शायद उसको समझ नहीं बाता और अपना रास्ता बदल लेता अपना रास्ता बदल लेता सफीर सफीर मुझे लगता है हालात और जमाने की धुटकार ने उसे बहुत दरा दिये और ये रिश्टा कबूल करने के लिए उसमें आप हम्मत नहीं वैसे भी इस माशरे में अकेली वरत कहां तक हम्मत कर सकती है अब हवा का बस एक ही मकसद रह गया कि उसकी बेटी को उसकी हिस्से की सारी खुशियां मल जाए और अगर उसके बाद कुछ खुशियां बज गई ना तो वो आपकी महबत कबूल कर लेगी लेकिन यह इंतजार कितना तबीज हो क्या पता शेज़ा आप तो यह एक एक जंग है महबत और इंतजार के दम्यान तोनों में से एक को तो खत्म होना होगा महबत तो खत्म होनी सकती इंतजार को यह कटना होगा सफीर, मैं कुछ तिनों के लिए इसलामबाद जा रही हूं एक कॉंफरेंस अटेंड करने और फिर्मान भी मेरे साथ जा रहा है नो के इतने सालों में तुम तो जिन्दगी में आगे भड़ गई लेकिन वो वहीं का वहीं घड़ा है मरियम तो कल चली जाएगी फिर तुम क्या करोगी कैसे अकेले जिन्दगी गुजारोगी जिन्दगी तुमारे आगे आके खड़ी है और तुम यू मोड़कर जा रही हूँ थैंक्यों आदीव आपने हमार रिष्टे के लिए हाँ कहदीव उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया मुझे तो कभी इस रिष्टे से इंकार नहीं था बस मैं मजबूर हो गई थी ये बेटी के खुश्यों के आरे आगे हो सके तो माफ करते हैं ने ने याँटी ये किसी बाते कर रही हैं अपनी मा की जगा है खलती है तो हमसे हुई है माफी तो में मगनी चाहिए वैसे अब ही आपसे मिलना चाह रहे थे जरूर कब अब जब के उनसे को जब भी फूस अपने ले आज़े थैंक यू अब मैं चबता हूँ ये तो गुड़नी हुजब भाई तो फिर कब लगार है मैं जब चाहूँ मिल्किकल उनुवस्टी चलो मिले ना बुरी बात ऐसे अकेले में नहीं मिलते मेरा खाल उसके घर चलते तुम्ने बात तो कर लिये नो बीटा जी अवा अंटी ने काय किसी बिद्धन आचाहँ अम्मी आपके चाहँ आपकास सारे काम खुदी कर लो कि या मुझे और अंटी को भी कुछ मुआगत दो करने का मेरा मतलब है के रसमे होती है जो बड़े करते है हाँ मैं तो बस ऐसे ही कह रहता है और हाँ मर्यम से ज़रा मेल जोल कन्ना बंद करो पहले मुझे आंटी और हिना को तो रिष्टा तेह करने दो जाके पकाई था उसके बाद इतना मिलना है मिले ना किसने पोक है और अभी तग उसी राके में रहते हैं पर बड़ा ही मश्किल रास्ता था नहीं हो लोग बहां नहीं नहीं रहते हैं नहीं है तो बहुत अछी बात बढ़ अचिजगा रहा है नहीं हो पर तो बहुत अच्छे बात बात नहीं है पर ना अगर गरीब लड़की लड़की लाते है तो किनी बुरी बाते हैं अटी क्जाए में चीने हो और शहीए? लगा रिष्टीक अब मियाव अदास क्यों हो रही है, शिजा हमेशा के लिए थोड़ी के लिए हटे वर में वापस आजेगी शिजा अब एक दिन के लिए भी दुर दुर हो ना, तो मुझे जीब सा लगने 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 हैं और इसका बच्चा वो तो बहुत ही रॉनक बच्चा है बहुत तारा बच्चा है शिजा प्यारी है? वह बहुत अच्छी और प्यारी दोस्ताना यह समीर आपी देगे हाँ भई आ रहे है हाँ भई आ रहे है क्या? कैसे? जी अम्मी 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 सफीर सार और उनकी अम्मी का एक्सिडेंट हो गया है क्या? हमें अभी हॉस्पिटल जाना होगा हाँ हाँ तुम जाओ आप नहीं जाएंगी मर्यम मुझे काम है तुम सेरिश को लेके चली जाओ हमी सफीर सार ने कितना साथ दिया है हम लोगों का हाँ जुन पर मुश्किल घड़ी आई है सब है बिच्डे बिच्डे बाहम तुम कोई रई सर पर किसी चोट आई है अगर अच्छी बात यह है कि उनने किसी किसम का खतरा नी She would be fine. रखसम, क्या मैं मिल सकता हूँ उपसे? हाँ, वो होश में, मगर फिल हाल आप उनसे ज्यादा बातें मत कीजिए. जे, जे. सर, आप ठीक तो है ना? हाँ, हाँ, ठीक हूँ. और आंटी कैसी है? खुदा का शुकर है, आप खत्रे से बाहर है. हाँ, मिल सकते हैं. हाँ, आए. अम्या, आपको मेरी वैल से तुटली किए. आपको मेरी वैल से तुटली किए. और हवा, हवा के नाम से तो मैं, काफी अरसे से मानूस. इस नाम से तो जैसे रिष्टा से बन गया. खुश रहो जीती रहो. ने, हम्या की आदत है, सब को इसी तरह द्वाएं देती रहती है. प्लीज, आप लोग उच्छ देर के लिए बाहर रहें. डॉक्टर विज़ट के आरे हैं. अच्छा, आई. आई. अच्छा, आई. अच्छा, आपको भी पतानी क्या चलती थी. एक आदेन रुख जाती हैं तो आज़गो जाती हैं. बस होगी देखवाली. मजे, गहरी आना थी. चलाएं. चलाएं. आई. हमें. हमें? आपको हवा कैसे लगें? हमें. अच्छी. बहुत अच्छी. हालाद की सख्ती ने भी उसकी शख्षियत को गुनना ही लग दिया. दिल की भी बहुत अच्छी. अगर. अगर क्या? सफिर मुझे नहीं लगता कि वो तुम से शादी के लिए हां कहेगी. उसके सर पे एक बड़ी जिम्मेदारी है. हाँ, वो जिम्मेदारियां ने भाकर तुम शायद वो. आए, ऐसा भी नहीं लगता. तुम क्या समझते हैं? तुम्हारा हाथ छोड़ने के बाद जो उसने रास्ता एक्तियार किया. उन्हें वालते हैं इनकी इस्जत के लिए. मैं नहीं समझती, कि उमर के इस हिस्से में वो अपनी बेटी की जिम्मेदारी निभाने के बजाए, तुम्हारे हाथ थामने को तरजी दे. ऐसी वारत नहीं है. मुझे ही कहने में कोई आर नहीं है सफिर, कि तुम ऐसी रोश्णे के पीछे भाग रहे हैं. कि जो हमारे जिसम पर पढ़ती तो है, लेकिन हम उसे गयत नहीं कर सकते हैं. अपने दिल को संभालो, मेरी माना तो तुम्हामी प्लीज. प्लीज. अपना प्लीज. अपना प्लीज. अपना प्लीज. कोई नहीं मेरे मन का महरम, कोई नहीं. कोई नहीं मेरे मन का महरम. अपना प्लीज. अपना प्लीज. कि ऑना प्लीज. अपना प्लीज.